हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। जितने भी स्टूडेंट 2025 में बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए हिंदी का एक प्रकार के वायरल पेपर है, ठीक है। आप पेपर का सेट देख सकते हैं, डीडी है आपका। देखिए, आपका पेपर का जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा और आपको पेपर हल करने के लिए जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा। यहाँ पे जो इसके निर्देश दिए होते हैं उसको आपको जानना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। देखिए, पहला निर्देश क्या दिया है कि प्रारंभ की पंद्रह मिनट जो होता है परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है कि आप पंद्रह मिनट तक प्रश्न पत्र को पढ़िएगा। फिर इसके बाद अगला निर्देश है, प्रश्न पत्र दो खंड, खंड अ और खंड ब में विभाजित होगा। इसके साथ में तीसरा निर्देश क्या दिया गया है कि प्रश्न पत्र के जो खंड अ है उसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, ठीक है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे? टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिसका उत्तर आपको क्या करना रहेगा, ओएमआर सीट पर देना रहता है, ठीक है। आपको जो ओएमआर सीट होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, ओएमआर सीट जो होता है नीला पेन से या काले बाल पॉइंट से ही आपको केवल भरना रहता है, दूसरे किसी पेन का आपको यूज नहीं करना रहता है। इसके साथ में अगला है कि खंड अ जो होता है उसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा और प्रत्येक प्रश्न जो होता है एक नंबर का रहेगा। तो जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न आपका एक नंबर का होने वाला है। अगला देखिए, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित अंक रहेंगे, यानी कि जो आपका खंड अ खंड ब होगा उसमें जो पचास अंक के जो प्रश्न रहेंगे उस सभी प्रश्न के सामने उसका अंक निर्धारित किया जाएगा, ठीक है। ये देखिए आपका एकदम रियल पेपर है और 2025 में यही पेपर आपको हिंदी का देखने के लिए मिलेगा। आप पेपर का सेट भी आप देख लीजिए। अब यहाँ से देखिए आपका खंड अ स्टार्ट होता है जिसमें आपके बहुविकल्पी प्रश्न सभी पूछे गए हैं। इसके बाद दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न किस टाइप से पूछे जाते हैं वो भी आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो का आप लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। देखिए खंड अ है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न आपका क्या है कि झूठा सच किस विधा की रचना है। इसी प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में एकदम सेम टू सेम क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। देखिए एक नंबर का प्रश्न है, ऑप्शन है कि निबंध ये है, कहानी है, उपन्यास है या नाटक है, ठीक है। तो झूठा जो सच है, ध्यान दीजिएगा, जो झूठा सच है एक प्रकार का क्या है, उपन्यास है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन, सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि झूठा सच एक प्रकार का क्या है, उपन्यास है। अगला प्रश्न देखिए आप दूसरा नंबर का कि आनंद आकाश के रचनाकार कौन है। यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि डॉक्टर धर्मवीर भारती जी हैं, जयप्रकाश भारती हैं, जयशंकर प्रसाद जी हैं या यशपाल हैं। तो आपको बताना है कि जो आनंद अनंत आकाश के रचनाकार कौन है। यहाँ पे अनंत आकाश के जो रचनाकार हैं जयप्रकाश भारती हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जयप्रकाश भारती, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या है तीसरा नंबर का, कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। आपको सही कथन बताना है। आपके सामने ऑप्शन देखिए क्या है। पहला ऑप्शन है गुनाहों के देवता की रचनाकार मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, या भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचक साहित्य के जनक माने जाते हैं। चलिए अगले ऑप्शन को बताते हैं। देखिए अगला ऑप्शन क्या है, गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी है, यह कथन सही है। या इसके अलावा देखिए आपका क्या है, ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से निबंध के लेखक जयप्रकाश भारती हैं। देखिए चारों ऑप्शन में से आपको बता दें कि ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से निबंध के जो रचनाकार है कौन है, जयप्रकाश भारती हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का, पंचांग दर्शन के रचनाकार, यहाँ ध्यान दीजिएगा पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है, ठीक है। ऑप्शन है कि मथुरानाथ शुक्ल जी हैं, या लल्लू लाल हैं, या सदन मिश्र है, या इंसा अल्लाह खां है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पंचांग दर्शन, ठीक है, इसरे इसके जो रचनाकार है मथुरानाथ शुक्ल जी हैं, इसके रचनाकार कौन है, मथुरानाथ शुक्ल, इसे आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, जितने भी प्रश्न बता रहा आप इसको जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। पांचवा नंबर देखिए, सारंगधर रचनाकार है, यानी सारंगधर जो है इनके रचनाकार कौन है, परमालाल रासो जी हैं, या हमीर रासो हैं, या खुमाण रासो हैं, या बिसल देव रासो हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो सारंगधर हैं, यह सारंगधर जो है इसके जो रचनाकार है हमीर रासो जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए छठा नंबर का, कि छायावाद युग के प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन सी है। जो छायावाद युग है इसकी प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन सी है, तो आपको बताना है छायावाद युग की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा। कुंठा और निराशा के स्वर हैं, श्रृंगार और प्रेम वेदना है, नारी के प्रति प्रति प्र, परिवर्तित दृष्टिकोण है, रीति ग्रंथों का निर्माण है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा छायावाद युग की जो प्रमुख प्रवृत्तियां हैं वो है आपका श्रृंगार और प्रेम वेदना। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, श्रृंगार और प्रेम वेदना है। अगला सवाल देखिए, यहाँ ध्यान दीजिएगा, सातवां नंबर का सवाल ध्यान दीजिए। देखिए सातवां नंबर का सवाल क्या है आपका, कि निम्नलिखित में से शुक्लोत्तर युग के लेखक कौन है। तो इसको भी ध्यान दीजिएगा आप जरूर कि शुक्लोत्तर युग के लेखक किसे माना जाता है। ऑप्शन को ध्यान से देखिए, वासुदेव शरण अग्रवाल जी को, प्रताप नारायण मिश्र को, किशोरी लाल गोस्वामी को, या श्याम सुंदर दास को। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो शुक्लोत्तर युग है इसके जो लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल है। कौन है, ये ऑप्शन ध्यान दीजिएगा पूरा, कौन है, वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है, आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
देखिए आठवां नंबर का सवाल आपका क्या है, कह रहा है साकेत, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिए साकेत किस युग की रचना है। यहाँ पे साकेत को बताना किस युग की रचना है, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रगतिवादी युग या छायावादी युग। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो साकेत है, साकेत जो है एक द्विवेदी युग की रचना है, ठीक है। साकेत किस युग की रचना है, द्विवेदी युग की। अगला प्रश्न देखिए, जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों का आप जरूर याद रखिएगा। यही 2025 जो है ना आपका पेपर जो देने वाले बोर्ड का, उसमें यही क्वेश्चन आपका पूछने वाला है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान दीजिएगा। अगला ध्यान दीजिए, भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है। तो देखिए भारत दुर्दशा किसके द्वारा लिखा गया है, पहले नंबर तो ये याद रखिएगा। फिर इसके साथ में याद रखिएगा भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है। ऑप्शन है जीवनी है, आत्मकथा है, रेखा चित्र है या एकांकी है। या आप ध्यान दीजिएगा जो भारत दुर्दशा है एक एकांकी है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा सही। तो भारत दुर्दशा एक एकांकी है। अगला प्रश्न ध्यान दीजिए, देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका, बिहारी, ठीक है। यहाँ पे देखिए बिहारी किस युग के कवि है, आपको बताना है कि जो बिहारी जी है ना किस युग के कवि हैं, आधुनिक युग के माने जाते हैं, रीति काल के माने जाते हैं, भक्ति काल के माने जाते हैं या आदिकाल के माने जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो बिहारी है ये आपके रीति काल के कवि है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बिहारी रीति काल के कवि हैं। अगला प्रश्न यहाँ ध्यान दीजिए, देखिए ग्यारह नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे नाना वाहन नाना वेशा बी एस शिव समाज ने देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिनु पद कर को बाहु बहु बाहु, ठीक है। उपयुक्त में कौन सा रस, यहाँ पे रस बताना है। अब ऑप्शन है वीर रस, करुण रस, फिर इसके बाद है शांत रस या हास्य रस। देखिए आप पढ़िए, नाना वाहन नाना वेशा बी एस शिव समाज ने देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिनु पद कर को बहु बाहु। तो यहाँ पे आपका एक प्रकार का हास्य रस आता है। यहाँ पे कौन सा है, हास्य रस आता है। यहाँ से दो रस हमेशा आपसे पूछता है, एक करुण रस का अस्थायी भाव, तो करुण रस का अस्थायी भाव याद रखिएगा क्या होता है, शोक होता है। इसके साथ में पूछता है हास्य रस का अस्थायी भाव, तो क्या होता है, हास्य होता है। ये देखो क्वेश्चन को साथ में आप जरूर याद रखिएगा, ये हर साल पेपर में आता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। देखिए बारहवां नंबर का क्या है, यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजयमाला सी। इसमें पूछ रहा है कि उपयुक्त जो पंक्ति ये दिया गया है इसमें अलंकार पूछ रहा है कि कौन सा अलंकार है। ऑप्शन पढ़िए, उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा, रूपक या श्लेष अलंकार। तो यहाँ पे जब इसको पढ़ेंगे यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजयमाला सी, तो इसमें आपका एक प्रकार का उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का, कि रोला किस प्रकार का छंद है। आपको रोला और सोरठा यही बार बार पूछता है, इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि रोला को किस प्रकार का छंद माना जाता है। विषम मात्रिक है, अर्ध सममात्रिक है, सममात्रिक है या इनमें से कोई नहीं। तो रोला जो होता है एक प्रकार का जो छंद है, किस प्रकार का है? तो सममात्रिक छंद है। कैसा छंद है? सममात्रिक छंद है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि रोला जो है आपका एक सममात्रिक छंद है। अगला देखिए चौदह नंबर का सवाल यहाँ पे कि निर्जन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। जो निर्जन शब्द है ना, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पूछ रहा है उपसर्ग। उपसर्ग का मतलब होता है कि जो कोई शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा होता है। देखिए इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? निर प्लस जन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निर प्लस जन हो जाएगा। और यहाँ पे ये हलंत का चिन्ह इस तरह आ जाता है, निर प्लस जन। यहाँ पे कौन सा उपसर्ग है? तो निर है। कौन सा उपसर्ग है? निर। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना आपका? चलिए अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर का कि धनुष का पर्यायवाची शब्द बताना है कि धनुष जो होता है उसका पर्यायवाची क्या होता है? अश्मि, कुलिस, कोडंत या पवि। तो ठीक है, तो धनुष का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है कोडंत। क्या होता है? इसे याद रखिएगा, धनुष का पर्यायवाची क्या है? कोडंत है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपके सामने सोलह नंबर का सवाल क्या है आपका कि भलाई शब्द में कौन सा प्रत्यय, आपको बताना है कि भलाई शब्द में कौन सा प्रत्यय है। देखिए जो प्रत्यय होता है किसी शब्द के लास्ट में लगा होता है, ठीक है, प्रत्यय कहाँ पे लगा होता है? लास्ट में। तो यहाँ पे देखिए ई जुड़ा है भलाई, तो यहाँ पे क्या जुड़ा है आपका? ई। तो यहाँ पे कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? ई प्रत्यय हो जाएगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए सत्रह नंबर का क्या है आपका, खड़ दर्शन में कौन सा समास है। आपको यहाँ बताना है जो खड़ दर्शन होता है, षड दर्शन या खड़ दर्शन पढ़िएगा, इसमें कौन सा समास होता है। तो इसमें ऑप्शन दिया तत्पुरुष समास होगा या कर्मधारय समास होगा या द्विगु समास होगा या द्वंद्व समास होगा। तो कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का, मति भी शब्द में, मति भी, मति भी जो शब्द होता है उसका विभक्ति बताना और साथ में क्या वचन बताना है आपको? वचन बताना है कि इसमें क्या है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो मति भी होता है उसमें आपका जो होता है तृतीय विभक्ति होता है। कौन सी विभक्ति होता है? तृतीय विभक्ति और बहुवचन ये रूप है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि मति भी शब्द का विभक्ति और वचन बताना, तो क्या हो जाएगा? तृतीय विभक्ति और बहुवचन रूप होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला क्या है आपका, हरियत्र शब्द का संधि विच्छेद आपको बताना है कि हरियत्र शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा। ठीक है, तो देखिए हरियत्र का जो करेंगे संधि विच्छेद, हरि क्या हो जाएगा आपका? हरि प्लस क्या हो जाएगा आपका? अत्र हो जाएगा। अब देखिए हरि प्लस अत्र कहाँ पे दिया है? हरि प्लस अत्र, ये देखिए कहाँ पे ऑप्शन है, तो आप ऑप्शन देखेंगे तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा होगा आप सभी को। देखिए बीस नंबर का क्या है क्वेश्चन कि पटिष्यत धातु बताना है और पुरुष का वचन बताना है कि इसमें कौन सा धातु है कौन सा पुरुष है। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या है आपका, तो इसमें क्या होगा आपका, देखिए पटिष्यत में जो होता है मध्यम पुरुष और बहुवचन होता है। क्या होता है इसमें? मध्यम पुरुष बहुवचन। तो देखिए यहाँ पे मध्यम पुरुष बहुवचन, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अब देखिए खंड ब यहाँ से प्रारंभ होता है और खंड ब में किस प्रकार का प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए वर्णनात्मक प्रश्न है खंड ब में, यहाँ पे 21 नंबर का प्रश्न है और ये प्रश्न देखिए कितना नंबर का पूछता है, देख लीजिए फ्रेंड्स, ये छः छः नंबर का प्रश्न पूछता है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। देखिए क्या दिया है प्रश्न में कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। यह आपके सामने गद्यांश है। ठीक है, इस गद्यांश को यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िए। पढ़ने के बाद आपको देखना रहता है कि किस पाठ से लिया गया है और ठीक है, और इसके लेखक कौन है, ये जरूर आपको याद होना चाहिए। इसी पर आधारित देखिए आपसे प्रश्न कैसा पूछता है उसको देख लीजिए, गद्यांश को आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपका दिया है प्रश्न पूछेगा कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। ठीक है, आपको संदर्भ लिखने का तरीका आना चाहिए। ये आपका दो नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। फिर आपसे पूछा जाता है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। जब रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे ये भी दो नंबर का रहेगा। धर्म चक्र कहाँ स्थित है, ये भी आपका दो नंबर का। टोटल ये प्रश्न कितने नंबर का रहते हैं? छह नंबर का रहता है। तो आपसे संदर्भ पूछता है। रेखांकित अंश की व्याख्या करने का मतलब होता है कि जो यहाँ पे अंडरलाइन इस तरह किया ना, तो यही रेखांकित है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक अपने शब्दों में इसका क्या करना रहता है, व्याख्या करना रहता है। और धर्म चक्र कहाँ स्थित है आपको ये बताना रहता है। समझ में आ गया होगा कैसे प्रश्न पूछेगा। इसके साथ में हिंदी में देखिए अथवा दिया रहता है, तो आपको दो दो गद्यांश देगा। इन दोनों गद्यांश में से जिस गद्यांश का आपको आंसर आ रहा हो उसी गद्यांश का आंसर देना रहता है। तो दो प्रश्नों में से एक प्रश्न ही केवल आपको करना रहता है। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कैसा है, देखिए यहाँ पे दिया है ये गद्यांश दिया है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इससे संबंधित भी आपसे क्या करता है, गद्यांश का संदर्भ पूछता है कि संदर्भ क्या है। ये जितने भी आपको पेपर बता रहे हैं एकदम रियल है, इसको आप क्या कीजिएगा, इस पेपर को एकदम नोट कर लीजिए और इसको पूरा एकदम बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ये गद्यांश आपको पढ़ना रहता है। पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, आपको संदर्भ लिखना है। फिर इसके बाद देखिए क्या करना रहता है आपको। फिर इसके बाद देखिए गद्यांश के रेखांकित अंश, रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे। साथ में आपको बताना है कि उपर्युक्त गद्यांश में कहाँ के दृश्य का चित्रण किया गया है। तो ठीक है, ये छः नंबर के दोनों प्रश्न में से जो आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में आएगा उसी का आंसर आपको देना रहता है। साथ में देखिए बाईस नंबर का, बाईसवां नंबर का है, ये भी आपका छः नंबर का रहता है। ठीक है, इसमें भी दो प्रश्न दिया रहता है, अथवा में करके दिया रहेगा, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर देना रहेगा।
अब यहाँ पे देखिए क्या है, दिए गए पद्यांश या पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। देखिए प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाएगा, आप क्या कीजिएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक आप पढ़ लीजिएगा, पर इसको पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इस पद्यांश से संबंधित तीन प्रश्न पूछेगा। पहले नंबर संदर्भ पूछेगा, तो संदर्भ जब लिखना रहेगा तो पहले नंबर किस पाठ से लिया गया है, इसके कवि कौन है, ये दो चीज़ आपको आना चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, प्रस्तुत पद्यांश में किसे भाग्यशाली बताया गया है। तो देखिए आपका पहला प्रश्न दो नंबर का रहेगा, दो नंबर का ये रहेगा और दो नंबर का ये। टोटल ये प्रश्न कितने नंबर के हो जाएंगे आपके, छः नंबर का प्रश्न हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा होगा कि आपके बोर्ड के एग्जाम में कैसा पेपर आएगा, ठीक है। आप इस पेपर को देखकर एकदम तैयार कर लीजिए। अगला देखिए अथवा में क्या, अथवा में कि आप यहाँ पे भी आपका गद्यांश, अब पद्यांश यहाँ से लेके यहाँ तक आपका क्या है, पद्यांश दिया है, इस पद्यांश को पढ़िए। पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इससे भी संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछा जाएगा। देखिए जहाँ पे अथवा लिखना है तो आप ऊपर वाले प्रश्न को कीजिए, चाहे नीचे जो अथवा में करके दिया रहता है इसका आंसर आपको देना रहता है। अब यहाँ पे देखिए क्या है आपका कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, आपको संदर्भ लिखना रहेगा, या इसके अलावा देखिए या आपको क्या करना रहेगा, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। और अगला प्रश्न है भारत देश किस प्रकार का तीर्थ है, तो ये भी आपका टोटल छः नंबर का था। अथवा में जहाँ पे लिखा रहेगा दो प्रश्न में से एक प्रश्न का ही उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना रहेगा, ठीक है। तो जितने भी 2025 में 25 के छात्र हैं वो सभी इस पेपर को एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए तेईसवां नंबर का क्या है आपका कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का, देखिए फिर संदर्भ आ गया, संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। ये टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का रहेगा प्रश्न। अब देखिए क्या करना है, आपको संस्कृत इस प्रकार से गद्यांश देगा, यहाँ से लेके एक गद्यांश दिया संस्कृत में, इसका क्या करेंगे आप संदर्भ लिखेंगे, यानी किस पाठ से लिया गया है, इतना ही लिखना रहता है प्रस्तुत गद्यांश, ठीक है। हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड के किस पाठ से लिया गया उसका पाठ का नाम लिख देंगे, आपका यह संदर्भ हो जाएगा। फिर इसके साथ में आपको क्या करना रहता है कि इसका हिंदी में अनुवाद करना रहता है, ठीक है, कि हिंदी में इसका अनुवाद कर लीजिएगा। या ये नहीं आ रहा है तो इसके साथ में आपको अथवा में दिया रहेगा, ठीक है। देखिए अथवा में क्या दिया है इस तरह कि आपको ये गद्यांश क्या करना है, पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखना है, संदर्भ लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसे का अपने शब्दों में हिंदी में अनुवाद करना रहेगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा किस प्रकार से प्रश्न आपका पूछा जाएगा। अगला देखिए चौबीस नंबर का है कि दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। समझ में आ गया ना, संस्कृत में क्या करना है, संस्कृत में दिया रहेगा और हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। देखिए यहाँ पे आपको इससे संबंधित जो पद्यांश रहता है दो पद्यांश देगा। देखिए अथवा दिया नहीं यहाँ पे तो दो पद्यांश देगा, तो इसका आंसर आ रहा है तो इसका आंसर दीजिएगा, या इसके अलावा देखिए आपको एक और पद्यांश दिखा दे रहे हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। पढ़ के क्या करेंगे, संदर्भ लिखेंगे और संदर्भ लिखने के बाद अपने शब्दों में हिंदी में क्या करेंगे, अनुवाद करेंगे, ठीक है।
देखिए अगला है आपका, देखिए माता गुरुता भूमि खात पितु पितो उच्चतर अस्तथा, इसको पढ़ना है। पढ़ने के बाद क्या करना है, इसका भी संदर्भ लिखिए या हिंदी में अनुवाद कीजिए। अब देखिए आपका पच्चीसवां नंबर का सवाल किस प्रकार से आता है। देखिए पच्चीसवां नंबर में आपका बहुत सारे प्रश्न रहते हैं, लेकिन सभी प्रश्न को करना नहीं रहता, उसमें से केवल एक ही प्रश्न करना रहता है। आपको समझा रहे हैं कि किस प्रश्न को आपको करना रहेगा, ठीक है। देखिए अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का ही उत्तर देना है आपको। यह टोटल कितने नंबर का रहेगा, तीन नंबर का। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे दिया है मुक्तिदूत, तो जितने भी गाजीपुर के छात्र होंगे वो क्या करेंगे, मुक्तिदूत। अब मुक्तिदूत में भी देखिए दो प्रश्न आपसे पूछता है, देखिए क है और ख है, तो आप क और ख दोनों नहीं करना रहता, ये ध्यान दीजिएगा, क और ख दोनों नहीं करना है, चाहे क का आंसर दीजिएगा चाहे ख का दीजिएगा, तो इन दोनों में से एक का ही आंसर आपको देना है और एक प्रश्न का आंसर देते तो आपको तीन नंबर मिलेगा। मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर जो नायक है, जैसे महात्मा गांधी जी के चरित्र चित्र कर दीजिए, वही नायक है ना, या मुक्तिदूत खंडकाव्य के द्वितीय सर्ग, जो प्रथम से दूसरे तीसरे इस तरह का सर्ग दिया रहता है, उसका क्या करना अपने शब्दों में लिखना रहता है। तो ये हो गया आपका, इसमें से किसी प्रश्न का आंसर दे सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरे राज्य के, दूसरे जिले के जो भी छात्र होंगे उनके स्कूल में जो भी खंड काव्य पढ़ाया जाता होगा उसका आंसर आपको देना रहता होगा। तो देखिए ज्योति जवाहर के बाद दे दे इस मेवाड़ मुकुट के बारे में, ये सब देख लीजिए आप, जितने भी हैं आप एक बार देख सकते हैं, लेकिन सभी प्रश्न का आंसर देना नहीं है। आपको समझा दिए हैं कि इसमें से किसी एक ही प्रश्न का उत्तर देना रहेगा, जो आपके स्कूल में पढ़ाया जाता होगा उसी का आंसर केवल आपको देना है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये भी मुक्तिदूत से खंडकाव्य से संबंधित सभी प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए, बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं ना, तो उसमें से केवल एक ही प्रश्न का आंसर देना होता है। आपको ये बता दिए, आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे किस टाइप से पूछा जाता है, छब्बीस नंबर का, कि दिए गए लेखकों में से किसी एक का, यहाँ ध्यान दीजिए क्या दिया है, किसी एक का जीवन परिचय लिखना है आपको। टोटल कितने नंबर का भी रहेगा, पाँच नंबर का। आपसे तीन लेखक का नाम देगा, ठीक है, जैसे यहाँ पे दिया आचार्य रामचंद्र शुक्ल, भगवत शरण उपाध्याय या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय लिखेंगे और सभी को छोड़ देंगे। आपको यदि जीवन परिचय लिखते हैं तो इस पर टोटल कितने नंबर मिलेंगे आपको, पाँच नंबर मिलने वाले हैं। तो समझ में आ गया होगा ये चीज़। अगला प्रश्न देखिए, आपसे अगला प्रश्न किस प्रकार से पूछता है, दिए गए कवि, जैसे कवि दे देगा, तीन कवि के नाम दे दिए, उनका क्या करेंगे, जीवन परिचय लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे कवि का नाम है क्या है कि महाकवि सूरदास, महादेवी वर्मा या सुमित्रानंद पंत, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, टोटल पाँच नंबर का ये प्रश्न रहता है। समझ में आ गया होगा ये चीज़, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, ये दो नंबर का प्रश्न रहता है, क्या है? ये सिंपल आप सभी को पता होगा कि अपनी पाठ्य पुस्तक में कंठस्थ कोई एक भी श्लोक आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। उस श्लोक को आप क्या कीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम में आपको लिखना रहेगा, इस पर दो नंबर का आपको मिलेगा। तो श्लोक चार लाइन का कम से कम याद रखिएगा, उस चारों लाइन को लिख दीजिएगा, आपको इस पर दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए अट्ठाईस नंबर का, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना रहेगा। ये टोटल कितने नंबर का रहेंगे, चार नंबर का रहेगा। आपसे यहाँ पे चार प्रश्न पूछा गया, चार में से केवल दो का ही उत्तर आपको देना है। यह संस्कृत का देख सकते हैं कि संस्कृत के सभी प्रश्न हैं, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे उनतीस नंबर का किस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, नौ नंबर का रहेगा, ठीक है। आपको चार पाँच पॉइंट दे दिया जाएगा, इस पॉइंटों में से किसी एक पॉइंट पर आपको क्या करना है, निबंध लिखना है। जैसे आतंकवाद की समस्या एवं समाधान पर, बेरोजगारी की समस्या एवं समाधान पर, छात्र अनुशासन, प्रदूषण की समस्या एवं समाधान, तो इसमें से किसी एक पर ही आपको क्या करना रहेगा, निबंध लिखना रहता है, ठीक है। यहाँ था आपका हिंदी का संपूर्ण पेपर जो 2025 में आपको देखने के लिए मिलेगा। आप इस संपूर्ण पेपर को एक दो बार देख के सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का जितने भी वायरल पेपर 2025 का है उन सभी पेपरों को करा रहे हैं, उन सभी पेपरों का हल आप जरूर देख के सभी पेपरों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।